करनाल में सड़क सुरक्षा माह दो हज़ार इक्कीस के तहत परिवहन विभाग द्वारा करीब दो सौ विभिन्न सामाजिक संस्थाओं और अन्य सामाजिक लोगों को पंचायत भवन में सम्मानित किया गया। इस कार्यक्रम में करनाल भाजपा के निवर्तमान जिला अध्यक्ष जगमोहन आनंद को मुख्य अतिथि के तौर पर सम्मानित भी किया गया। कार्यक्रम में जगमोहन आनंद ने कहा कि उनका सड़क सुरक्षा अभियान के तहत लगाव और सहयोग हरियाणा सरकार की मदद के रूप में याद रखा जाएगा, क्योंकि सरकार और सामाजिक संस्थाएं हमेशा से साथ जुड़कर काम करती रही हैं। उन्होंने कहा कि परिवहन विभाग का ये कार्यक्रम सत्रह फरवरी दो हज़ार इक्कीस तक चलाया जाएगा तथा पिछले कुछ दिनों में इस विभाग के जागरूकता अभियान की चारों तरफ सकारात्मक चर्चा हो रही है। उन्होंने कहा कि हरियाणा की भाजपा सरकार लगातार लोगों को जागरूक करने के लिए प्रयासरत है ताकि कम से कम किसी सड़क दुर्घटना में किसी की जान ना जाए और ऐसे होने वाले हादसों में कमी लाई जा सके। करनाल की ए डी सी व सचिव परिवहन विभाग करनाल वीना हुड्डा ने भी वहां मौजूद सभी लोगों का आभार जताया तथा उनकी सड़क सुरक्षा जीवन रक्षा अभियान में अहम भूमिका की सराहना की। उन्होंने कहा कि करनाल भाजपा के तत्कालीन जिलाध्यक्ष जगमोहन आनंद ने समय समय पर हमारे इस अभियान को कामयाब बनाने के लिए अपना संपूर्ण सहयोग दिया है। मुख्य अतिथि के रूप में जगमोहन आनंद के पहुंचने पर धन्यवाद किया तथा पुष्प गुच्छ देकर उनका स्वागत किया गया। वहां मौजूद लोगों को सड़क सुरक्षा नियमों के प्रति जागरूक करने वालों में करनाल कल्पना चावला मेडिकल कॉलेज के निदेशक doctor Jagdish Dureja, doctor Yogesh Sharma C M O, Naresh Kumar निरीक्षक।
आदरणीय हमारे ज़िले की बहुत ही कर्मठ प्रशासनिक अधिकारी वीना हुड्डा जी की अध्यक्षता में आज ये कार्यक्रम रखा गया। और एक ये जागरूक अभियान है, जनता को इसके प्रति जागरूक करना, समाज में वरिष्ठ लोगों को इसके प्रति जागरूक करना, बुद्धिजीवी लोगों को इसके प्रति जागरूक करना और सरकारी अफसरों को इसके प्रति जागरूक करना। मतलब सड़क सुरक्षा से किसी व्यक्ति की अनहोनी से, उसकी लैप्स कमियों से कोई जान ना जाए। मेन उद्देश्य ये है कि हम लोग सड़क पर चलते हुए उन नियमों का पालन करें जिससे हम किसी की जान बचा सकें। और सबसे बड़ी बात है कि दुर्घटनाग्रस्त में किसी की जान बचाने के लिए अपना एक अच्छा नागरिक होने का दायित्व निभाते हुए उनकी मदद करें, उनको हॉस्पिटलाइज करने में मदद करें। इस प्रकार के जागरूक अभियान जैसे हेलमेट ज़रूरी हो और उसके बाद लाल बत्ती की जंपिंग ना हो, स्पीड ब्रेकर का ध्यान रखा जाए। ये छोटे छोटे जीवन के अंदर छोटी छोटी चीज़ें हैं। जो एक ब्लड है, जो एक खून है, वो व्यर्थ ना जाए। देश की रक्षा और सुरक्षा में वो जो खून काम आने वाला वो व्यर्थ सड़कों पर ना बहे। सिर्फ इस सड़क सुरक्षा का जो ये एक जागरूक अभियान है, ये इसलिए सारी चीज़ें रखी जाती हैं। और मैं समझता हूँ कि एक ये हरियाणा सरकार का एक और केंद्रीय सरकार का एक अनूठा प्रयास है, जिसमें सभी प्रशासनिक अधिकारी इन प्रकार के जो पूरे माह में चलने वाले कार्यक्रम हैं उनको ये इस प्रकार का सफल आयोजन करने का एक जनता के बीच में जागरूक संदेश देने का काम करते हैं। मैं अपनी ओर से, करनाल के विधायक और माननीय मुख्यमंत्री जी की ओर से सभी प्रशासनिक अधिकारियों को और आज के सभागार में उपस्थित सभी गणमान्य नागरिकों को इनके लिए मैं एक धन्यवाद भी देता हूं कि वो ऐसे जो ये समय समय पर कार्यक्रम जिला प्रशासन कर रहा है उसमें भाग ले रहे हैं और यहाँ से निकल करके वे अपने लिए भी और समाज के लिए भी इस जागरूकता को आगे बढ़ाएंगे।
धन्यवाद।
स्वच्छता महीना मनाने के लिए, सुरक्षा महीना मनाने के लिए हैं। तो ये सड़क सुरक्षा जो है वो आज के टाइम में प्रशासन की नहीं, आम पब्लिक की भी जिम्मेवारी है। सभी को अपने अपने उसका कर्तव्य का पालन करना चाहिए। खासकर आपको अपने लिए नहीं दूसरे के लिए देखना चाहिए। हम क्या करते हैं कि अपने लिए तो हम कर लेते हैं कि रोड पे क्रॉस कर रहे हैं, रेड लाइट क्रॉस कर रहे हैं, जंप कर रहे हैं, लेकिन हमको ये नहीं पता कि सामने वाला कैसे आ रहे हैं। तो इसलिए मैं प्रशासन का, सब सरकार का और केंद्र सरकार का धन्यवाद देना चाहूँगा कि ये जो है सुरक्षा जो है महीना सेलिब्रेट कर रहे हैं। Thank you.
Ma'am.
सुरक्षा सप्ताह सड़क सुरक्षा माह में तब्दील हो गया है इस साल से, लेकिन हमारा मानना यह है कि सड़क सुरक्षा किसी सप्ताह या किसी माह का विषय नहीं है, ये रोज़ का विषय है, हर पल का विषय है। ठीक है, उसको हम ये महीना जो हम सेलिब्रेट कर रहे हैं अठारह जनवरी से लेकर सत्रह फरवरी तक, रोज़ कोई ना कोई आयोजन इस विषय में किया जा रहा है। और as assistant secretary R T A Karnal, वो चूँकि हम तो होस्ट हैं उस चीज़ में, लेकिन फिर भी उसका एक तरीका जो है वो ये है कि मैक्सिमम लोगों तक हम पहुंच सकें। एक बार दोबारा से उन्हीं चीज़ों को जिन्हें हम जानते हैं रोज़, उन्हीं को हम दोबारा रिपीट करें। एक एक झटके से जैसे किसी को जागृत करने वाली बात होती है कि ये चीज़ इतनी लोग सुने कि उनके दिमाग में, उनके दिल में ये बैठ जाए कि उन्हें यातायात नियमों का पालन करना है। वो बहुमूल्य जीवन जो हम सड़कों पर दुर्घटनाओं में गंवाते हैं, उन्हें हमें बचाना है, ज़्यादा से ज़्यादा बचाना है। तो इसी बारे में आज हमसे जो लोग जुड़े हुए हैं, सामाजिक लोग हैं, इसके अलावा हमारी ट्रैफिक पुलिस से आ, हमारे जो है दिन रात बड़े मेहनत से काम करने वाले हमारे हमारे ट्रैफिक पुलिस के लोग हैं, और डॉक्टर्स जो कि इलाज में भी हमारी मदद करते हैं, और इस वक्त तो हमारे साथ बहुत सारे कैंप्स भी लगाए जा रहे हैं सड़क सुरक्षा माह के दौरान। इसके अतिरिक्त एक शिक्षक वर्ग है जो ज़्यादा से ज़्यादा स्कूलों में बच्चों को इस बारे में बात करें, उनसे इस बारे में दोबारा से उनको एक तरीके से एजुकेट करें।
तो इन सब लोगों को अपने साथ जोड़कर आज एक ये वर्कशॉप कम हमारा सम्मान समारोह था, जिसमें हमने इनसे जुड़े हुए लोगों को सम्मानित भी किया है हर एक वर्ग से, और साथ ही सभी ने बैठकर इस बारे में चर्चा भी की है और शपथ ली है कि हर हाल में सड़क सुरक्षा नियमों का पालन होगा। तो मेरी उम्मीद ये है कि हम इस मैसेज को ज़्यादा से ज़्यादा करनाल ज़िले में जल्दी से जल्दी हर तरीके से जो है इसको हम स्प्रेड करें और उम्मीद यही करते हैं कि इसका सार्थक नतीजा निकले, हम कुछ बहुमूल्य जानें बचा
मैम प्रशासन अवैध कट है।
मैम अगर
नंबर दो, पार्किंग, यानी कि सचिवालय, जिला सचिवालय हार्ट है जी करनाल का, स्मार्ट सिटी भी बन रहा है, लेकिन वहाँ पर पार्किंग नहीं, आधा आधा घंटा तक कार लेके लोग घूमते रहते हैं, लेकिन गाड़ी खड़ने की व्यवस्था नहीं मिलती। मैम इसको लेकर क्या कहें?
देखिए, जहाँ तक मुझे पता है, जो हमारा स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट है, हमारे माननीय उपायुक्त महोदय वो उसके चेयरपर्सन हैं और उनकी रहनुमाई में बहुत जल्द ही पार्किंग के लिए बड़े स्तर पर काम किया जा रहा है। दो तीन जगह चिन्हित की गई हैं और वहाँ पर बहुत जल्दी ही जनता की सुविधा के लिए पार्किंग की व्यवस्था हो जाएगी।
मैं मैम अवैध कट कटों को जी
मैम अगर मार्केट की
अवैध
एक
मार्केट की बात करें तो लोग
नहीं,
एक मिनट
नो पार्किंग में गाड़ी खड़ी करते हैं, वहाँ जाम की स्थिति बनी रहती है और कहीं ना कहीं दुर्घटना का भी कारण बनता है।
ठीक है, अवैध जी नहीं, बिल्कुल आपने ठीक कहा। हमारी ट्रैफिक पुलिस के साथ जो है मिलकर इस बारे में विशेष अभियान बहुत जल्दी ही, in fact it is on the cards within the next few days, वो हम चलाएंगे, उसे क्लियर कराने की कोशिश करेंगे। अवैध कट की बात जो आपने कही है वो आपने मेरी नॉलेज में अभी डाली है, तो definitely will work on it, ऐसा नहीं होना
जी।
चलानिंग की वजह से आसपास।
चाहिए। रोकना सामाजिक जिम्मेदारी है।
हम्म
आपकी दुकानदारी के आसपास चालान होने से आपको कोई नुकसान हो रहा है, मुझे नहीं पता वो कितना होता है, पर अगर कुछ दिनों के लिए, क्योंकि once the people get used to it, फिर तो मेरा मानना है कि उस तरह लोग खुद ही नहीं गाड़ी पार्क करेंगे जब एक बार पार्किंग की व्यवस्था हो जाएगी
हम्म।
पार्किंग की व्यवस्था।
और लोगों को ये समझ में आ जाएगा कि ये अब और ज़्यादा इसको बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
डेली डिफरेंट तरीकों से लोगों को अवेयर करने की कोशिश जो है की जा रही है।
जी।
आने वाले समय में क्या कुछ एक्टिविटीज़ रहने वाली हैं?
देखिए, एक राहगिरी का आयोजन हम करने वाले हैं। बाकी हमारी जो ये हेल्थ कैंप्स हैं वो तो जो है रूटीन में रहने ही वाले हैं। इसके अलावा हम, जैसा कि मैंने अभी कहा, ये चालानिंग और इसकी हम अभी तो फिलहाल पंद्रह दिन के लिए तो हम लोगों को जागरूक कर रहे हैं, फूल दे रहे हैं, जगह जगह रोक रहे हैं, ट्रैफिक नियमों के लिए जो है उनको जागरूक करने की कोशिश कर रहे हैं। उसके बाद हम थोड़ा सा सख्ती से चालानिंग भी करेंगे टू इम्प्रूव the tally. इसके अलावा सड़कों पर मार्किंग्स हमें करनी है, दो तीन मॉडल रोड्स हम तैयार करेंगे मार्किंग करके इस बारे में, जहाँ कहीं भी नहीं है, ताकि धुंध की वजह से और दूसरी वजहों से एक्सीडेंट ना हो। और इसके अतिरिक्त एक I D T R जो यहाँ बन रहा है उसके साथ ही हमने कोलैबोरेट होंडा के साथ किया है, तो हम कोशिश करेंगे एक ऐसी मुहिम शुरू करने की कि जब चालान कटता है, ठीक है, chalaning is necessary, that is a part to enforce the law and order, लेकिन चलानिंग के साथ साथ ही खास तौर से जो युवा वर्ग, जो बच्चे वायलेटर्स होते हैं, उन्हें हम मौके पर ट्रैफिक रूल्स के बारे में एजुकेट करें, उसके बाद ही हम उनको जाने दें।
ताकि वो चीज़ें उनके दिमाग में रहें, उनके साथ चलें, उनको सिर्फ ये ना लगे कि हम पैसे देकर बच गए। तो ये भी हम बहुत जल्दी ही शुरू करने जा रहे हैं। और इसके अलावा हमारी अवेयरनेस कैंपेन्स तो रेडियो के ज़रिए, आपके टेलीविज़न के ज़रिए और हमारे आर टी ए के Facebook के ज़रिए हम लोगों तक ज़्यादा से ज़्यादा पहुँचने की कोशिश करें।
ठीक है, धन्यवाद।
मैम लास्ट वन, आप उन मनचलों को क्या मैसेज देना चाहते हैं जो ट्रैफिक चलाने देख के एकदम से बाइक घुमा लेते हैं, दूसरों की जान की परवाह किए बिना, दूसरों को नुकसान करते हैं?
देखो, जान बहुत कीमती है और बच्चों की और युवा वर्ग की जान तो सबसे अधिक कीमती है। वो ये ये ध्यान रखें कि उनकी जान सिर्फ उनके अपने लिए नहीं है, उनके परिवार के लिए है और वो देश और समाज की धरोहर है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिए। सिर्फ कुछ पल के थ्रिल के लिए, किसी ने कहा है ना स्पीड थ्रिल्स बट किल्स, तो कुछ पल के थ्रिल के लिए उस खतरनाक रास्ते पर कृपया ना जाएं।
मैम अगर।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at J B D Banquets Enterprise.